तो ये मैं हूँ एलेक्स एंड ये है मेरा palworld का बेस जिसको मैंने 300 डेज के अंदर बनाया था। एंड आज मैं इस बेस को ऐसे से कुछ ऐसा बनाने वाला हूँ। So hey guys, I am Alex and welcome back on poke 555। तो आज अपन लोग खेलने वाले palworld को फॉर 400 डेज, जहाँ पर मुझे बहुत ही पावरफुल बॉसेस से लड़ना है, उनको हराना है। एंड उसी के साथ palworld के इस खतरनाक दुनिया में सर्वाइव करने के साथ साथ मुझे तीन अलग अलग वेज को डेवलप भी करना है, जिनको मैंने अपने palworld की 300 डेज के तीन अलग अलग पार्ट्स के अंदर बनाया था। वहाँ पर हमने अपनी जर्नी की शुरुआत की थी, हमने बहुत से पावरफुल बॉसेस को हराया, बहुत से पल्स को कैच किया एंड काफ़ी टावर बॉसेस को भी हराया एंड बहुत कुछ और किया। एंड लास्ट पार्ट के एंड ऑफ the time तक हम लोग एक बहुत पावरफुल टावर बॉस से लड़ने चले गए थे। एंड उस टावर के मास्टर एक्सेल एंड ओशार्क हमसे बहुत ज़्यादा पावरफुल थे। हमने उनसे डट के मुकाबला की, बट वो ओवर पावर थे, इसी खातिर इन्होंने हमें हरा डाला था। एंड वहीं पर हमारी लास्ट पार्ट एंड हो गई थी। तो अब आगे तो अगले वीडियो में उस पावरफुल टावर बॉस से हारने के बाद मैं अपने फेस में आके सोचने लगा कि मैं उसे कैसे हरा सकता हूँ, because वो इतना ज़्यादा पावरफुल था कि उसने अगली बार मुझे एक ही शॉट में मेल्ट कर दिया था। एंड ऊपर से मेरी हरकतें भी इतनी बुरी है कि मैं भाई उसको हरा ही नहीं सकता। भाई फिर बहुत देर तक बैठ के चिंता करने के बाद मेरे दिमाग में एक आइडिया है कि शायद से मुझे एक बहुत पावरफुल गन बनानी चाहिए। तो अगली बार मैंने एक गन अनलॉक करके रखी थी, बट उसके एमओ को अनलॉक करने के लिए अपने पास टेक्नोलॉजी पॉइंट ही नहीं है। तो टेक्नोलॉजी पॉइंट हमें मिल सकते हैं गुफा वाले डंजन के अंदर। तो मैं उसे ढूंढने निकल पड़ा मैं घर के आस पास में। भाई मैं काफ़ी टाइम तक उन सबको ढूंढता रहा, बट ढूंढते ढूंढते मुझे एक भी डंजन नहीं मिला, बल्कि मुझे एक लकी पल मिल गया जो कि था ये फॉक्स पार्क। अब ये काफ़ी ज़्यादा क्यूट लग रहा था, तो मैंने इसे थोड़ा बहुत डैमेज दिया। एंड then फिर टाइम था पोकेबॉल फेंकने के, तो मैंने इसके ऊपर एक पल्स पर फेंका एंड लकीली वन शॉट तो नहीं हुआ, लेकिन दो तीन शॉट में कैच हो गया। एंड फाइनली से मुझे एक लकी पल मिल चुका है। भाई जब इन सब के बाद कुछ देर और ढूंढने के बाद मेरे को पता चलता है कि मेरे घर के आसपास के सारे जो गुफा वाले डंजन थे वो बंद हो चुके हैं। तो फिलहाल अब मैंने डिसाइड किया कि मैं घर से काफ़ी दूर जाऊंगा अनसीन एरिया में डंजन को ढूंढने। तो फिर क्या था, मैं अपने हलजबर के ऊपर बैठ के निकल पड़ा एक नए सफर में, जहाँ पर काफ़ी देर तक ढूंढने के बाद मुझे कुछ बुरे लोग मिले जो कि एक पल को कैद करके रखे थे। तो मैंने इन सबको बहुत गंदी तरीके से मारा एंड इस छोटे से चिकी को, मतलब छोटे मोटे चिकी को चुरा लिया। एंड कहते हैं ना, अच्छाई का फल अच्छा ही होता है। एंड देखो मुझे भाई इसके पास में एक गुफा वाला डंजन मिल गया। मुझे मैंने इस डंजन के अंदर एंट्री मार दी एंड यहाँ पर मुझे एक दानव दिखा जो कि अपने दो सींग लेके मुझ पर हमला कर दिया था। एंड ये काफ़ी खतरनाक भी था, तो मैंने इसको अपने फायर ड्रैगन से जला के मार दिया, बेचारा। भाई भाई देन फिर मैं इस डंजन के बॉस की ओर निकल पड़ा एंड काफ़ी देर तक सफ़र करने के बाद मुझे यहाँ का बॉस दिख गया जो कि काफ़ी अजीब दिख रहा था। शायद से बैटमैन की फैमिली से बिलोंग करता है। मैं जब इससे लड़ने के लिए मैंने अपने फायर ब्रीथिंग ड्रैगन को भेजा एंड मैं खुद भी अपने शॉटगन से भिड़ पड़ा इससे, बट शॉटगन की रिलोडिंग स्पीड काफ़ी ज़्यादा स्लो होती है एंड इसी खातिर मेरा एनिमी मुझे मार सकता है। बट फिर ये बैटल कुछ देर तक चलती रही एंड मेरा शॉटगन भाई रिलोड ले लेते इतना टाइम लगा रहा था कि मेरे पीछे बढ़ गया मारते मारते मुझे। बट फिर मुझे अपने हैंडगन में स्विच होना पड़ा, जिसके बाद मैंने इसे काफ़ी गंदी डैमेज कर दी थी। एंड काफ़ी गंदी डैमेज करने के बाद अब बारी इसे कैच करने की, तो मैंने अपना पल्स स्फीयर फेंका and luckily I don't know मेरा लक कहाँ पर है कि ये वन शॉट कैच भी हो गया।
लाइक गाइस क्या यार इतना अच्छा लग। भाई इन सब के बाद में रिवार्ड हॉल की और दौड़ पड़ा जहाँ पर मुझे दो ट्रेजर चेस्ट मिले एंड पहले ट्रेजर चेस्ट में मुझे हाई ग्रेड टेक्निकल मैनुअल मिली एंड दूसरे से भी सेम चीज़ मिली मेरे को। एंड जब मैंने इस चीज़ का डिस्क्रिप्शन चेक किया तो मेरे को पता चलता है कि इसको कंज्यूम करने से मुझे एक टेक्नोलॉजी पॉइंट मिलेगा। तो फिर क्या था, मैंने तुरंत इन दोनों को कंज्यूम किया एंड टडा मुझे मिल चुके दो टेक्नोलॉजी पॉइंट। मतलब भाई ये वाला जो सफर है ना वो बिल्कुल से स्टार्टिंग से मस्त चल रहा है। भाई जब इन सब के बाद मैं अपना फैन ग्लॉब के ऊपर उठ के फिर से सफर में निकल गया because मुझे और टेक्नोलॉजी पॉइंट चाहिए था। एंड काफी देर तक ढूंढने के बाद मैंने काफी सारे न्यू फास्ट ट्रैवल पॉइंट को अनलॉक किया because इससे भी एक एक टेक्नोलॉजी पॉइंट मिल जाता है। एंड जब मैं फास्ट ट्रैवल पॉइंट को ढूंढ रहा था ना भाई, मुझे एक डंजन मिल गया, मतलब एक न्यू बॉस। तो फिर क्या था, मैं तुरंत ही फास्ट ट्रैवल पॉइंट्स के यूज करके अपने घर चला आता हूँ तैयारी करने। एंड रात हो रही थी तो मैं जाकर तुरंत ही चुपचाप सो जाता हूँ। एंड फिर नेक्स्ट सुबह उठते मैं बहुत सारे हैंडगन के एमओ बनाता हूँ एंड फिर निकल जाता हूँ मैं उस बॉस से फाइट करने पूरी तैयारी के साथ। मैं जब डंजन के अंदर घुसने के बाद मुझे पता चलता है कि एक बीटल है एंड ये आने के साथ साथ मेरे पे बहुत गंदा डैमेज दिया था अपने हॉर्न से। बट मैं भी लेके आया था अपने फायर ड्रैगन को जिसने एक न्यू मूव सीखी थी। तो भाई इसने आते लिटरली इस बंदे की बहुत गंदी बचा डाली। एंड फिर क्या था, मैंने थोड़ा बहुत डैमेज दिया एंड फिर उसने अपना न्यू मूव इस्तेमाल किया जिससे काफ़ी अच्छा डैमेज पड़ रहा था। तो उसके बाद ये बैटल काफ़ी और देर तक चली जहाँ पर मैंने इसे काफ़ी ज़्यादा लो कर दिया था। एंड फिर बहुत ज़्यादा लो करने के बाद अब फाइनली बारी थी इसे कैच करने की। तो मैंने यहाँ से अपना एक मेगा स्पीयर फेंका एंड ऑल्सो मुझे पता नहीं इस बार किस भगवान का आशीर्वाद मिला हुआ है कि भाई ये एक ही शॉट में कैच हो गया। भाई कैसे हो सकता है ये बॉस भी एक ही शॉट में कैच, लाइक कैसे भाई। भाई देखिए इसके बाद मैंने अपनी जर्नी और कंटिन्यू की जहाँ पर मुझे कुछ बुरे लोग और एक मेमोरस के साथ आते हुए दिखे। मतलब मुझे पसंद नहीं भाई कोई बंदे मतलब पोकेमॉन को सताए, तो मैंने सबको मार दिया ताकि इस मेमोरस को मैं बचा सकूँ। One like for this Mammorest. वैसे इन सब के बीच मैंने काफ़ी सारे एनिमी कैंप पे रेड करके कुछ पोकेमॉन को भी छुड़ाया, बट पता नहीं इन दोनों को क्या हो गया भाई, बाहर निकलो यार, यार अपने जेल में खुद ही फंस गए, इनसे ज़्यादा डंबर कौन ही हो सकता है। भाई इन सब के बाद मैं और आधे घंटे तक सफ़र करता रहा, बट मुझे घंटा कुछ टेक्नोलॉजी पॉइंट वॉइंट नहीं मिला और कोई डंजन भी नहीं मिला। एंड फिर जब मैं निराश होकर घर जा ही रहा था कि मुझे साइड में एक डंजन दिख गया, भाई गुफा वाला डंजन में काफ़ी खुश हुई इसके। मुझे फिर मैं डंजन के पूरा अंदर आ गया जहाँ पर मुझे बहुत दिखी कैचेस। तो मैंने इस बिल्ली से लेने के लिए अपने कुत्ते को भेजा because बिल्ली एंड कुत्ते की दुश्मनी पूरा दुनिया जानती है। और बाई the way आती फिर इन दोनों की बैटल शुरू हो गई एंड मेरे कुत्ते ने कुछ ही देर में इस बिल्ली की बहुत गंदी बचा भी डाली। बाई the way after मैंने भी इस बिल्ली को थोड़ी बहुत डैमेज दी एंड then फिर इस कैचेस को हमने अपने पल्स पेयर फेंका एंड लकीली ये भी एक पल्स पेयर में कैच नहीं हुई। तुम्हें क्या लगा था मतलब हर पल्स एक ही पल्स में कैच हो जाएगा क्या? बाई the way then फिर मैं सेकंड पल्स पे फेंका एंड लकीली उसमें ये कैप्चर हो गई। <laughs> वैसे यार के ट्रेजर चेस्ट से भी मुझे कुछ टेक्नोलॉजी पॉइंट मिल गए थे, जिसके बाद फाइनली मेरे पास हो चुके हैं थर्टीन टेक्नोलॉजी पॉइंट्स। तो फिर मैं इन सबको लेकर अपने बेस को निकल पड़ा, लेकिन मेरा स्लो फ्लाइंग माउंट मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत दे रहा था इस सफर के बीच। तो बेस पे आके सबसे पहले मैंने अपना न्यू फ्लाइंग माउंट को अनलॉक किया एंड मेरे पास सारी चीज़ें थी तो मैंने इसको क्राफ्ट भी कर लिया। एंड लुक एट this, कितना ज़्यादा फास्ट है, लाइक तुम इन दोनों में कंपेयर कर सकते हो कि कौन ज़्यादा बेटर है। मुझे इन सब के बाद मैंने अपने गन के एमओ को भी अनलॉक की एंड फिर मैं जब ये गन बनाने आ रहा था ना, मुझे वो वाली मस्त गन दिखी नहीं, लाइक बेकार सी गन यहाँ पर दिख रही थी। तो फिर मैं आके देखने लगा कि ये वन शॉट राइफल तो मैंने अनलॉक कर दिया है बट then फिर जब मैंने गौर से देखा तो मेरे को पता चलता है कि यहाँ पर जो वो वन शॉट राइफल है वो इस घटिया गन से रिप्लेस हो चुका है। भाई जो भी हो फिर मुझे इस गन को क्राफ्ट करना ही पड़ता है। भाई क्राफ्ट करने के बाद ये गन मेरे को काफी पसंद आ गई थी because इसकी रिलोड स्पीड काफी फास्ट है, इसकी रेंज काफी हाई है एंड इसकी डैमेज भी काफी ज्यादा ओपी है। मतलब ओवरऑल ये गन बहुत मस्त है। सो नेक्स्ट मैंने एक मेटल चेस्ट बनाई जिसके अंदर मैंने अपनी सारी बेकार की सामान रख दी जिसकी मुझे फिलहाल कोई जरूरत नहीं थी। एंड then फिर मुझे तुम लोग का कमेंट्स याद आया कि तुम लोग बोल रहे थे भाई ग्रिसबोल्ट एंड रिलैक्सोसॉरस का ब्रीडिंग कराओ एक ऑसम पल निकलेगा। तो मेरे पास कोई नॉर्मल ग्रिसबोल्ट तो है नहीं, ये वाला बॉस ग्रिसबोल्ट है जिसको मैंने ग्लिच की मदद से कैच किया था। तो फिर क्या था, मैंने इसे जाके रख दिया तुम लोग की कमेंट की खातिर। एंड ये फीमेल था एंड मेरे पास ऑलरेडी एक मेल रिलैक्सोसॉरस भी है तो मैंने इसे भी रख दिया। एंड अब देखते हैं कि तुम लोगों ने जो बोला था एक लेजेंडरी पल निकलेगा इनकी ब्रीडिंग से, देखते वो वाला लेजेंडरी पल कौन सा होता है। सो लिटरली मैं इसके लिए काफी एक्साइटेड हूँ। मुझे भी इसी बीच में अपने बेस को अपग्रेड करता हूँ एंड फिर मैं आयरन लेने के लिए अपने आयरन फार्म में गया ही था कि मुझे पता चलता है कि यहाँ पर अभी तक ग्लिच चल रहा है। मतलब मैं कंटिन्यूसली अभी सिक्स आवर्स से इस गेम को खेल रहा हूँ बट यहाँ पर सिर्फ वन नाइनटी नाइन आयरन ही प्रोड्यूस हुए हैं। सो जब फिर मैंने ध्यान से देखा मुझे पता चला कि यहाँ के खाई से मैंने कुछ पल नीचे गिरे, दैट्स वाई यहाँ पर ग्लिच हो रही है। सो फिर क्या था, मैंने आसपास हर तरफ यहाँ से बैरियर लगा दी। तो इसके बाद ये बेस दिखने में कुछ ऐसा लग रहा था बट अब यहाँ पर कोई ग्लिच नहीं होगी because कोई पल नीचे ही नहीं गिरेगा। मुझे फिर मैंने यहाँ पर एक घंटे एफ के किया एंड देखो एक घंटे के अंदर यहाँ पर थ्री हंड्रेड सेवेंटी सिक्स आयरन हो चुके हैं। तो फिर मैं इन सारे आयरन को लाकर अपने मेन बेस में मेल्ट होने रख देता हूँ। एंड देखो मेरा फायर ब्रीथिंग ड्रैगन क्या सही से मेल्ट कर रहा भाई, ऑसम। एंड फिर उन सारे आयरन से मैं बहुत से रिफाइन को बनाता हूँ जो कि अपने न्यू गन के लिए यूज होने वाला है। एंड फिर इन सबको लेकर मैं निकल पड़ा था और एक बॉस से फाइट करने जो कि मेरे को मिल गया था टेक्नोलॉजी पॉइंट ढूंढने के टाइम। बट उसी बीच मेरे को और एक डंजन दिख गया। तो फिर क्या था, मैं तुरंत इस डंजन के अंदर रश कर दिया एंड यहाँ पर मुझे कुछ भूखे भेड़ियों ने घेर लिया था। बट मैं डरा नहीं, मैंने इनके सरदार के सर पे एक बहुत ही गंदी सी टपली मारी एंड इसके सर पे पोकेबॉल फेंका एंड लकीली एक स्पीयर के अंदर एक कैच भी हो गया। <laughs> तो उसे कैच करने के बाद मैं उस बॉस को ढूंढने निकल पड़ा बट मैं दो दिन तक यहाँ से ढूंढता रहा बट मुझे वो बॉस लिटरली कहीं पर भी नहीं मिला। And two in game days waste करने के बाद फाइनली से मुझे पता चलता है कि वो एक गुफा में रहता है जो कि यहाँ पर छुपा हुआ है। मतलब भाई यूट्यूब वीडियो देख के मुझे पता लगाना पड़ा बट जो भी मिल चुका है मुझे ये। मैं इसके बाद मैं इसके गुफा में रश कर दिया एंड ये थी एक लीज B. I hate this because अगर तुमने अगली वीडियो देखी होगी तो तुम्हें पता होगा कि ये कितनी ज़्यादा घटिया पल है। तो मैंने इसके साथ बैटल शुरू कर दी थी अपने फायर ड्रैगन के साथ एंड इसके बच्चों को तो पहले हमने कूद डाला। मुझे फिर मैं अपने न्यू गन का टेस्ट इसके ऊपर करता हूँ जो कि काफ़ी अच्छी डैमेज दे रही थी। एंड ऑल्सो मैं फायर ब्रीथिंग ड्रैगन भी इसको बहुत गंदा डैमेज दे रहा था। तो इसी के साथ फाइट के हमने इसे लो कर दिया and end of the day इसे मार भी दिया। मतलब तुम्हें पता है इस पल से मैं कितना ज़्यादा हीट करता हूँ तो इसे कैच करने का कोई बात ही नहीं बनता। सो इतना सब कुछ करने के बाद दो दिन के बाद मैं अपने बेस में फास्ट ट्रैवल पॉइंट से वापस लौटता हूँ। मेरे को देखने को मिलता है कि इन दोनों ने मिलकर चार चार ड्रैगन एक दे दिया है। मतलब भाई यार शर्म कर लो यार, रुक जाओ यार, और नहीं चाहिए तुम लोग बाहर निकलो पहले, निकल भाई। भाई इन्होंने चार चार ह्यूज ड्रैगन एक दे दिया था जो कि बहुत ज़्यादा ही औसम है। तो फिर क्या था, मैंने इन सारे ड्रैगन एग को यहाँ पर लगा दिए इनके बेट होने एंड मैं देखने के लिए बहुत ज़्यादा बेकरार हूँ कि इनके अंदर से कौन सा लेजेंडरी पर्ल निकलने वाला है। सो जब तक ये लोग इंक्यूबेट हो रहे हैं तब तक मैं आके यहाँ से सबसे पहले अपने सारे आर्मर को रिपेयर कर देता हूँ because अब मैं सफर में निकलने वाला हूँ। एंड मैंने डिसाइड किया था कि मैं चाहूँगा फायर बायोम को घूमने बिकॉज काफ़ी टाइम लगने वाला है कि इंक्यूबेट होने में, तो तब तक मैं पूरे फायर बायोम को घूमना चाहता था। तो फिर क्या था, मैं निकल पड़ा बहुत आगे की ओर एंड यहाँ के सफर के बीच मेरे को मिला एक फैंग ग्लोब जो कि काफ़ी कूल था एंड दौड़ भी रहा था बहुत मस्त तरीके से। बट मैंने इसे जैसे तैसे कैप्चर कर लिया। एंड फिर कुछ देर तक उड़ने के बाद मुझे यहाँ पर एक बुशी भी दिखा जिसको मैं कैच करने की ट्राई कर रहा था। मतलब मैंने इसे कुछ लो किया तीन शॉर्ट गन के मार के, बट फिर जब ये पूरा लो एचपी पे आ गया ना, मैंने यहाँ पर अपने पल्स पेयर फेंके, बट पता नहीं अलग ही तरीके से हटी था भाई, ये आए नहीं भाई, बहुत से पल्स पेयर मैंने वेस्ट किए। And by the way end of the day ये मारा ही गया बेचारा, मतलब बेकार है। बाय the way इसके बाद मुझे यहाँ से एक बहुत ही मस्त तरीके से ह्यूज एग मिल गया था, जो कि ह्यूज फायर एग था, मतलब इसे कोई खतरनाक पल तो निकलने वाला है। एंड फिर मैं इसको लेकर निकल पड़ा फायर बायोम की और सफर में, जहाँ पर मेरा एम था कि पूरा मैं एक घंटा इस फायर बायोम में घूमूं एंड उस एग के इंक्यूबेट होने तक मैं पूरा फायर बायोम को एक्सप्लोर करके सारे के सारे एग के पल को कैच कर लूँ। बट एक्चुअली मैं अगले वीडियो में फायर बायोम के ज़्यादातर पल्स को कैच कर चुका था, तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा बचा नहीं था। बट रात होते तो मुझे यहाँ पर दिख जाता है एक विलेज, मतलब पता नहीं विलेज काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रहा है। बट फिर क्या था, मैं इस विलेज के अंदर निकल पड़ता हूँ एंड देखो इस विलेज का एक बंदा ना पल्स को सेल कर रहा था, फायर बायोम के कॉमन पल्स को, लेकिन पचास हज़ार रुपये में। भाई पागल हो चुका है क्या, मार पार दूंगा मैं तेरे को, नाले में घसीट दूंगा तेरे को। भाई वे विलेज था फिशरमैन विलेज, मतलब यहाँ पर शायद से कुछ फिशरमैन रहते हैं, तो इनको बाय बाय बोल के फिर मैं निकल पड़ा और आगे, जहाँ पर फायर बायोम में बहुत से आगे जाने के बाद मुझे खतरनाक जगह दिखती है। एंड पता नहीं यार की बैकग्राउंड म्यूजिक भी कुछ ज़्यादा खतरनाक लग रही थी। मतलब देखो यार ऐसा कौन सा चीज़ है भाई ये, मतलब लग रहा है कि कुछ खतरनाक बॉस के पास जा रहे हो। तो फिर कहता है मैं बिना डरे आगे निकलता रहा एंड आगे जाने के बाद मुझे पता चलता है कि ये जगह तो भाई जेट ड्रैगन का है, मतलब भाई ये अपने को बॉस समझता है क्या। मेरे भी इसका लेवल पचास है एंड मेरी जैसी हालत है इस मोमेंट में तो ये मेरे को पीछे से पात मार के उड़ा सकता है। तो मैंने डिसाइड किया कि मैं इसके साथ फाइट लूंगा। यस, पता नहीं मेरे दिमाग में क्या चल जाता है कि मैं ऐसी हरकत कर बैठता हूँ अपने मरने के लिए। जब मैं इससे फाइट करना शुरू करता हूँ कि ये मुझ पर अब तो खतरनाक अटैक बरसा देता है, पता नहीं मिसाइल विसाइल क्या क्या बरसा रहा था यार, बट जो भी हो मैं इससे फाइट तो लेता ही हूँ। एंड फिर मैं इसके अटैक से बचता हूँ, कुछ ही देर के अंदर मेरा शील्ड भी तोड़ देता है, मतलब भाई वन शॉट मुझे करने वाला था। बट जो भी हो भाई कहना पड़ेगा, मेरे एनिमीज से बहुत मस्त तरीके से लड़ रहा था, मतलब I like him. मुझे जो भी हो फिर ये मेरे एनिमीज के ऊपर ड्रैगन भी बरसाता है। बट फिर क्या था, हम लोग बहुत देर तक इसके साथ टिकते फाइट में एंड मैं एक्चुअली जेट ड्रैगन को कुछ भी नहीं कर पाता, लाइक एक एक का डैमेज दे रहा था मैं इसे। एंड फिर कुछ देर बाद ये लिटरली मेरे एनिमीज को मारने वाला था कि मैं pokemon चेंज करता हूँ, ये मेरे को आके लिटरली कुछ तीस बीस एचपी में छोड़ता, मतलब ये अभी एक शॉट में मुझको मार सकता है। एंड लकीली ये अपने वेस्ट भी वापस निकल गया था, बट मैं फिर भी इसके पीछे जाता हूँ इसे मारने, मतलब देख रहा हूँ मेरा दिमाग कितना खराब है। बट फिर क्या था, मैं इसे थोड़ा और डैमेज देता हूँ और मैं फिर से भागने लगता हूँ कि भाई तू आ जा बस मेरे पीछे, मेरे वेस्ट आ जा, मैं तब तेरे को मारूंगा। बट पता नहीं फिर इसके दिमाग में क्या चला कि अचानक इसका कोई ग्लिच हो गया, ऊपर से गिरा, इसकी डैमेज इसको देखो आधी एचपी चली गई इसकी। एंड फिर ये दोबारा से ऐसा सेम ग्लिच हुआ एंड ये मतलब मर गया। भाई भाई मैंने जेट ड्रैगन को मार दिया यार, मतलब मैंने कुछ किया ही नहीं, वो ऑटोमेटिकली मर गया। देख रहे हो मेरे सामने जो भी आता है ना, आज मेरा लक पता नहीं किधर चल रहा है, जो भी मेरे सामने आता है ऐसे ही मर जाता है। एंड बाय the way इस जेट ड्रैगन को मारने के बाद ना मेरे को यहाँ से इसके कुछ आइटम मिले जो कि थे प्योर क्वार्ट्जल, मतलब मुझे पता नहीं है क्या चीज़ है। जेट ड्रैगन को मारने के बाद मुझे श्रद्धांजलि देना तो बनता ही है। जेट ड्रैगन भाई श्रद्धांजलि ले लो, जेट ड्रैगन भाई श्रद्धांजलि ले लो यार। ओके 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 ले, ले लिया, ठीक है। One like is equal to one percent justice for Jetragon. And जो लोग सब्सक्राइब नहीं करेंगे उनका हालत बेस की तरह होगा।
<laughs> मुझे भी इसके बाद में फायर बम के और अंदर की ओर निकल पड़ा। यहाँ पर मुझे बहुत सी क्यूट फायर पल्स की फैमिली देखने को मिली। तो मैंने अपने फैन ग्लॉब्स ने मिलकर इनकी पूरी फैमिली को तबाह कर दिया। पता नहीं हम ये क्यों करते रहते हैं, बट लकीली जो भी हो फिर जैसे तैसे मैंने इनमें से एक को कैच कर लिया। एंड इन सब के बाद मैं अपने बेस वापस आया एंड यहाँ से एक घंटा हो चुका था एंड यहाँ से सारे एक भी इंक्यूबेट हो चुके थे। एंड देखो यहाँ पर सारे ड्रैगन एक रखे पड़े एंड यहाँ से फायर एक रखे पड़े। तो सबसे पहले मैंने ह्यूज फायर को हैच करने का सोचा एंड इसके हैच होने के बाद इससे भाई एक नॉर्मल सा पल्ली निकला जो कि अपने पास ऑलरेडी दो दो है। एंड फिर मुझे बहुत से और नॉर्मल फायर भी मिल गए थे, मतलब फायर में बहुत से फायर थे एंड उनसे मुझे काफ़ी अच्छे अच्छे फायर पल्स मिले, मतलब इतने खास तो नहीं थे बट या ये सारे अच्छे ही थे। तो फाइनली अब बारी अपने ह्यूज ड्रैगन एग्स की। मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड था कि इनके अंदर से क्या निकलने वाला है। एंड फिर मैंने देखा कि इसके अंदर से निकला है ओ शार्क, लिटरली ये वाला पोकेमॉन, लाइक ये मेरा फेवरेट है भाई। तो जो भी हो देन फिर बाकी सारे ड्रैगन से भी सेम पोकेमॉन निकला एंड ये मुझे बहुत पसंद है बिकॉज इसकी इलेक्ट्रिसिटी जनरेटिंग स्पीड 4x है, मतलब बहुत ज़्यादा मस्त है। तो फिर कहता मैंने तुरंत ही इसे अपने जनरेटर के बाद भेज दिया चार्ज करने को एंड देखो भाई कितने मस्त तरीके से काम कर रहा है, मतलब बंदा तो बहुत सही निकला यार। वैसे इन सब के बाद मैंने बहुत सारे इनको मेल्ट की एंड फिर उनसे बहुत सारे हैंडगन के एमओ को बना लिया एंड इनको लेके फाइनली मैं निकल चुका था और एक बॉस से लड़ने। मतलब तुम्हें बताया एक बहुत ही पावरफुल बॉस है जो कि डेजर्ट में रहता है एंड वो है बॉस एनुबिस। तो फिर क्या था, मैं उसकी ओर निकल पड़ा एंड इस स्टैचू के नीचे मुझे वो बंदा दिख गया एंड मेरे पास इसको हराने के लिए एक मास्टरमाइंड स्ट्रैटेजी है जो कि मैं तुम्हें अभी दिखाता हूँ। एक्चुअली मुझे पता है कि एनुबिस ना आसमान में अटैक नहीं कर सकता, इसका सबसे हाई अटैक भी मुझसे काफ़ी ज़्यादा नीचे है, मतलब जब तक मैं आसमान में हूँ तब तक ये मुझे छू ही नहीं सकता। तो मैंने दिमाग लाया कि मैं ऊपर से इसके ऊपर डैमेज करूँगा जिससे कि मैं इस 47 लेवल के बॉस को ईजिली डिफीट कर सकता हूँ। मतलब देख रहे हो मेरा दिमाग। वैसे फिर कुछ देर मैंने ज़मीन पे आके भी इससे बैटल करने लगा एंड मुझे पता था ज़मीन पे ये मेरी बजा सकता है, बट क्या था यार, मैं वैसे भी प्रो हूँ, मुझे पता है मैं आसमान में जाके इसे मार सकता हूँ। फिर क्या था, मैं ज़मीन पे आया तुम लोगों को दिखाने के बस देखो मैं ज़मीन पे आके फाइट कर रहा हूँ, है ना, ताकि तुम लोग गालियाँ मत ना लिखो कि यार तू तो वैसे फाइट करता है वैसे करता है। वैसे जो भी फिर कुछ देर बाद ये मेरी एल लगाना शुरू कर देता है तो मैं फिर आसमान में निकल जाता हूँ अपने एनिमीज को वापस लेके एंड फिर ऊपर से मैं इसके खटिया खड़ी करना शुरू कर देता हूँ। एंड कुछ देर डैमेज के बाद फाइनली इसे लो हो चुका था एंड अब इसकी कुछ एचपी बाकी थी तो मैंने अपने गन्स के एमओ से इसे लिटरली बहुत ज़्यादा लो कर दिया था एंड फाइनली अब बारी थी इसे कैच करने की, बट एक दिक्कत ये आ गई थी कि मैं इसे कैच करने के टाइम साइड के मुर्गियाँ मुझ पर अटैक कर देती हैं। एंड तुम्हें बताइए मुर्गियाँ ब्लास्ट हो जाती है एंड अगर ये मुर्गियाँ ब्लास्ट हो गई ना एनुबिस के पास आके तो लिटरली एनुबिस मर जाएगा, मतलब भाई अपना सारा मेहनत पानी में मिल जाएगा। एंड ऊपर से एनुबिस साला इतने सारे पल्स पे फेंकने के बाद भी नहीं आ रहा था, मतलब कितना ज़्यादा ही नखरे दिखाता है ये। तो अब मैंने डिसाइड किया था कि मैं सबसे पहले इन मुर्गियों को हराऊंगा एंड फिर मैं एनुबिस को कैच करने वाला हूँ। तो मैं अपना सारा काम ताम छोड़ के सबसे पहले अपने इस रेगनो हॉक से नीचे आया एंड अब आई थी इन मुर्गियों को देखने की, मतलब एनुबिस तो कैच होता ही रहेगा। तो सबसे पहले मैंने अपने इस वाले माउंट को निकाला एंड इसके आने के साथ साथ ही मैं निकल पड़ा था एनिबिस को पहले कुछ कैच ट्राई करने एंड अगर ये कैच नहीं हो तो फिर मैं इन मुर्गियों को देखूंगा। तो फिर क्या था मैंने पल्स पर फेंका एंड अब बारी थी इन मुर्गियों की। तो फिर क्या था मैंने इन मुर्गियों में से एक को तो कैच कर लिया एंड बाकी सारे फिर मेरे पीछे आ रहे थे। तो मैंने इनके भाई शातिर दिमाग लगाई, ये जो मेरे पास है ना मैं जंप कर गया एंड लिटरली इनके हल लग गए भाई, फट के मर गया बेचारे एंड मुझे कुछ हुआ भी नहीं। एंड ऐसे मैंने इन सारे मुर्गियों को हरा डाला।
मुझे अब मैं और एनिमिस बिल्कुल अकेले बचे थे, मतलब हम दोनों के प्यार में कोई रुकावट बन ही नहीं सकता। तो फिर क्या था, मैं इसके ऊपर पल्स फेंकता रहा इसे कैच करने के लिए एंड अब एनिमिस मेरा होने वाला है। तो फिर क्या था, हमने बहुत पल्स फेंक यानी बहुत देर के बाद फाइनली से जैसे जैसे एक पल्स पर के अंदर एनिमिस बेचारा कैप्चर हो ही गया, मतलब इसे हमारा होना ही पड़ा। जो भी हो मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ। आधे घंटे से ऊपर टाइम लगा मुझे इसे कैच करने में, बट मैंने फाइनली इसे कैच कर ही लिया। मुझे फिर मैं घर आके इसकी एबिलिटी देखने लगा एंड मुझे पता चलता है कि इसकी एबिलिटी है अर्थ एम्पायर, मतलब ज़मीन का सम्राट भाई। तो अब हम पावरफुल पल्स पकड़ चुके हैं तो उनको पावरफुल खाना भी देना पड़ेगा। तो मैंने सोचा कि टमाटो से सलाद बनाएंगे, बट टमाटो प्लांटेशन को लगाने के लिए अपने पास पल फ्लूइड ही नहीं है। तो अब मैं पल फ्लूइड को कलेक्ट करने निकल गया, बट अपने वे में। सबसे पहले कुछ इलेक्ट्रिक पल्स को ढूंढता हूँ, उन्हें कुछ देर तक मारने के बाद अपना पल्स पर उनके मुंह में चिपका के उन्हें जैसे जैसे कैप्चर कर लेता हूँ। एंड ये था मेरा first step. And second step में मैं आके इसके शैडल को क्राफ्ट करता हूँ, जो कि मेरे एनिमीज की मदद से बहुत ज़्यादा इजीली क्राफ्ट भी हो जाता है। एंड अब फाइन तरीके से मेरा मास्टर प्लान काम करेगा। तो फिर क्या था, मैं इसको हाथ में लेके मार देता हूँ इसका चटका रे। And I don't know, and शायद से मैंने बेचारे को गलत फेंक दिया। अबे अबे मत मारो उसे, मार दिया सालों ने इसे, एंड लग गए इसके। मुझे अपना मेन प्लान तो फेल हो गया, बट अपने पास अपना सेकंड प्लान है ओशार्क का। देख रहा बंदा क्या मस्त मारा सबको भाई। देखिए ओशार्क ने कुछ देर के अंदर यहाँ पर बहुत गंदा मार दिया एंड सबको भाई देख रहे कितना गंदा मारा भाई, एक शॉट में सबको तबाही कर रहा है। एंड, एंड कुछ ही देर में भाई मैंने अपने पल को भी स्विच कर लिया एंड इसने भी आके बहुत गंदा मारा भाई। देख रहे हो एक अटैक में भाई सबको डाउन कर दिया। एंड देखो यार हर तरफ हमने यहाँ पर शमशान बना दिया भाई, हर तरफ पल मरे पड़े है भाई, क्या क्या गंदा मारा है मैंने इन सबको। मुझे फिर मैं घर पे आके यहाँ पे टमाटो प्लांटेशन की जगह लगा देता हूँ। एंड लिटरली टमाटर मेरा फेवरेट है। बट अब मेरे बेस में सब कुछ सही चल रहा है, सारे पल मस्त से काम कर रहे हैं। तो मैंने सोचा कुछ खुराफाती किया जाए, आज कुछ तूफानी करते हैं। तो फिर मैंने इस प्लान को गिव अप कर दिया एंड चुपचाप यहाँ पर आके एक छोटा सा पावर ऑफ स्टैचू को लगाया। इसके बिल्ड होने के बाद मैं यहाँ पर आके अपनी पल कैप्चर रेट को हाई कर दिया लिकमंग के कुछ सोल्स है जो कि मुझे मिल गए थे। एंड ऑल्सो मेरे पास काफ़ी सारे पल्स सोल्स थे जिनका यूज़ करके मैं अपने पल्स को और ताकतवर बना सकता हूँ। तो मैंने यहाँ से अपने बॉस एनिमल्स के ऊपर ट्राई करने का सोचा। तो फिर क्या था, मेरे पास बहुत सारे पल्स सोल्स थे, तो मैंने इसके अटैक पावर को बहुत ज़्यादा इनहेंस कर दिया। एंड बहुत इनहेंस करने के बाद इसके अटैक पावर 500 से लिटरली 740 तक चली गई, मतलब क्या ही हाई हुई है। वैसे इन सब के बाद मेरे बेस में एक रेड वर्क थी जहाँ पर बहुत सारे लोगों ने हमला कर दिया था, बट बेचारे इस पार आ ही नहीं पा रहे थे, भाई उधर पे अटक गया। तो मैंने अपने एनिमल्स को भेजा एंड लिटरली एनिमल्स जाते आसमान में जंप मारता है एंड फिर ये जब बेचारा नीचे आता है भाई इन सब की एक साथ लगा देता है। लाइक देखो यार क्या गंदा इसके लगाई। भाई जब इन सब के बाद मैंने बहुत सारे गन पाउडर को बनाई एंड फिर उन गन पाउडर से मैंने बहुत सारे रिफाइन एमो को बनाने रख दिया। एंड नेक्स्ट तक ये सारे क्राफ्ट हो भी चुके थे। एंड अब मेरे पास है 435 रिफाइन एमोस, मतलब अब लॉन्ग टाइम के लिए हमें इसके एमोस को दोबारा क्राफ्ट करना नहीं पड़ेगा। मुझे इन सब के बाद मुझे याद आया यार मैं बहुत सारे पावरफुल बॉस को हरा चुका हूँ, बट पता नहीं इस मेमोराइज के साथ मैंने क्यों नहीं बैटल की। मतलब मैं बेचारा स्टार्टिंग से हमारा वेट कर रहा हूँ कि कब आएगा एलेक्स, कब मुझे हटाएगा एंड कब मैं उसके हाथों से मार खाऊंगा, लेकिन मैं बेचारा इसको मार ही नहीं रहा। तो फिर क्या मैं इसके साथ फाइट शुरू की एंड आती सबसे पहले तो मैंने इसको बहुत गंदे तरीके से फ्रीज कर दिया।
लाइक भाई इसके अलग लग गए भाई, देखो क्या खतरनाक अलग है इसके। बट जो भी आफ्टर एट मैंने अपने फायर ब्रीथिंग ड्रैगन को उसके आगे भेजा एंड काफ़ी देर तक उसे डैमेज दी एंड इसीलिए इसको लो भी कर दिया। बट then इसको बहुत गंदा मारने के बाद हमने लिटरली इसे खत्म कर ही दिया था लगभग। एंड देखो यार इसकी पूरी एचपी लो हो चुकी है। एंड आफ्टर मैंने अपने फाइनल अटैक मारी जिसके बाद फोर्टी फाइव एचपी बच गया। उसके बाद पता नहीं मैंने कंट्रोलर में कुछ ग्लिच हो गया एंड मेरा कैरेक्टर ऑटोमेटिकली पीछे की साइड जाने लगा। मतलब मैं बहुत ट्राई करता हूँ भाई कीबोर्ड में कंट्रोलर में, बट कुछ हो ही नहीं रहा था। मतलब गेम ग्लिच हो गया था पूरा मेरा। एंड आफ्टर मैंने फिर गेम रिस्टार्ट की एंड वापस आने के बाद मेरे को पता चलता है कि वो मेमोराइज तो मर ही चुका है। एंड ऑल्सो यहाँ पर मेरा भी कुछ pokemon में ग्लिच हो गया था। लाइक देखो यार वो फायर ब्रीथिंग ड्रैगन वहाँ पर अटका पड़ा है मेरा। मतलब मेमोराइज का लक कुछ ज़्यादा ही अच्छा है, जितनी बार मैं उसे मारना है तो साला बच जाता है। तो फिर निराशा के साथ मैं अपने घर वापस आया एंड आफ्टर it अब मैंने डिसाइड किया था कि मैं क्राफ्ट करूंगा एक बहुत पावरफुल पल्स स्पीयर को। तो तुम लोगों को याद होगा कि अगले वीडियो में मैंने अल्ट्रा पल्स स्पीयर को अनलॉक किया था, बट उसको क्राफ्ट करने के लिए असेंबली लाइन टू की जरूरत पड़ती है। एंड असेंबली लाइन टू को क्राफ्ट करने के लिए अपन लोग को जरूरत पड़ेगी सर्किट बोर्ड की। एंड सर्किट बोर्ड को बनाने के लिए अपन लोग को प्योर क्वार्ट्ज की जरूरत पड़ेगी, जो कि हमें जेट ड्रैगन को मारने के बाद मिला था। बट इसे ओवरवर्ल्ड से भी माइन किया जा सकता है। तो मैंने इसके लिए रिफाइंड मेटल पिकेक्स को अनलॉक किया एंड then फिर मैंने इसे क्राफ्ट भी कर लिया। एंड उसके बाद मैंने मैप के इस लोकेशन पे मार्क कर दिया था जहाँ पर मुझे जाना है। तो फिर क्या था, मैं वहाँ पर निकल गया अपने रैग्नारोक के साथ। एंड उसी बीच ना मेरे को कुछ आइसी एग मिल गए थे। सबसे पहला तो बस एक नॉर्मल एग था, मतलब लार्ज एग, बट कुछ देर बाद मुझे एक ह्यूज एग भी मिल गया, जो एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा ओपी बात है। बट ये मैं यहाँ पर इस चीज़ के लिए आया हूँ जो कि तुम देख सकते हो, ये वाला चीज़, ठीक है। एंड यही शायद से प्योर क्वार्ट्ज है। I guess मैं इसका नाम अभी तक गलत ले रहा था, मुझे माफ़ कर देना इसके लिए। बट then फिर मैं इसे बहुत सारा कलेक्ट करता हूँ एंड इसके बाद मैं अपने बेस वापस लौटता हूँ जहाँ पर रात हो रही थी। तो मैंने यहाँ पर जितना मुझे सर्किट बोर्ड चाहिए मैंने उतने यहाँ पर बनाने को रख दिया। एंड आफ्टर that मुझे वो हो गया जो कि हर एक नॉर्मल प्लेयर को होता है, मैं डिस्ट्रैक्ट हो गया। मुझे मेगा पल्स बनाना था बट मैं यहाँ से ग्रिसबोल्ट की शैडल बनाने लग गया। एंड इसके लिए मेरे पास बस high quality pal oil and polymer की कमी पड़ रही थी। तो इन सब की कमी को पूरा करने के लिए मैं आ गया यहाँ पर। एंड यहाँ पर बहुत सारी ही नेल्स बनाने लग दिए, मतलब कील, because इस गेम में कील बहुत महंगी बिकती है। तो मैंने और अपने सारे एनिमीज ने मिलकर बहुत सारी कील यहाँ पर बना ली। एंड इन सबको लेके फिर मैं चला गया फिशरमैन विलेज के अंदर, जहाँ पर मैं इस गधे बंदे को अपनी सारी कील बेचने आ गया था। एक्चुअली तुम देख सकते हो मेरे पास बस अभी कुछ चौदह हज़ार रुपये है एंड मैं यहाँ तक बारह सौ कील को बेचने वाला हूँ। एंड देखो कील के प्राइस को कितना बढ़ रहा है, लाइक एक लाख नब्बे हज़ार बारह सौ कील के लिए। भाई इतना रुपया है, पता नहीं भाई इस गेम के बंदे कुछ अलग ही नशे में रहते हैं, कील के लिए इतना पैसे दे रहे हैं। बट ये भी मैंने ऐसे सारे कील को बेच डाला। एंड लुक एट this, अब मेरे पास दो लाख रुपए हैं। तो फिर इन्हीं पैसे से मैंने यहाँ के एक बंदे से बहुत सारी हाई क्वालिटी पार्लर को खरीद लिया। एंड फिर मैं यहाँ से जा रही थी कि मुझे यहाँ से देखने को मिला कि भाई यहाँ पर लोग मछली बेच रहे हैं। लाइक देखो यार इसमें टेक्सचर कितनी ज़्यादा रियल लग रहा है, पूरा रियल लग रहा है भाई ये सारे। जो भी हो यार, palworld वाला ने बहुत ज़्यादा डिटेलिंग की है। वही फिर मैं बेस आइकन सारे हाई क्वालिटी पाल ऑयल से बहुत सारे पॉलीमर को बना लेता हूँ, because polymer को बनाने के लिए बस हाई क्वालिटी पाल ऑयल चाहिए था। तो मैं बहुत सारे पॉलीमर को बना लेता हूँ because ये फ्यूचर में काम आने वाला है। एंड फिर फाइनली के साथ मेरे पास सारे सामान थे, तो मैं आके यहाँ से बना लेता हूँ ग्रिसबोल्ट की शैडल। लिटरली देखो मेरे एनिमीज भी मेरी मदद करा है, लेकिन इसको बनाने में कितना ज़्यादा टाइम लग रहा है यार। पर फिर फाइनली इसके बनने के बाद मैं ग्रिसबोल्ट पे सवारी कर सकता हूँ। एंड देखो यार इसके दौड़ने के तरीका कितना मस्त है। एंड ऑल्सो इसकी खतरनाक गन, भाई साहब क्या ही मशीन गन है भाई, बहुत ज़्यादा मज़ा आ गया मेरे को इसको चला के।
अब तो हर किसी pokemon को रोन दूंगा मैं। तो फिर इसके गन की टेस्टिंग के लिए मैं निकल पड़ा किसी एक pokemon को ढूंढने, मतलब किसी बॉस को ढूंढने। एंड काफ़ी देर तक मैं जंगलों में ढूंढता रहा, इधर से उधर घूमता रहा, पता नहीं क्या करता रहा। बट जो भी हो, जैसे तैसे मुझे एक डंजन मिल गया था। तो फिर क्या था, मैं उस डंजन के अंदर रश कर दिया। एंड यहाँ पर वही बैटमैन का ससुराल वाला ही था यहाँ पर। हाँ जो भी है, वैसे मेरे ग्रिसबोल्ट का लेवल थोड़ा कम था, बट जो भी हो गन की डैमेज इतनी ज़्यादा मस्त तो नहीं थी, बट हाँ ठीक ठाक थी। मतलब अगर मैं इस गन के ऊपर डिपेंडेंट होता हूँ तो हंड्रेड परसेंट मैं मरने वाला हूँ, बट जो भी हो गन तो मस्त ही दिख रही है। मुझे फिर इस पित्ती गन से थोड़ा बहुत डैमेज करने के बाद ये था pokemon तो इतना लो नहीं हो रहा था। तो फिर क्या था, मैंने अपने फायर ब्रीथिंग ड्रैगन को भेजा, मैंने खुद अपनी शॉट लगाई। एंड फिर इस बॉस को भी मैंने बहुत इसी तरीके से गीगा पल्स स्क्वायर के अंदर कैच कर लिया, वो भी वन शॉट के साथ। हैं, कौन मुकाबला कर सकता है मेरा। मुझे फिर मैंने सोचा कि यहाँ के आसपास कुछ और बॉसेस को ढूंढते हैं एंड उनको हराते हैं, बट उसी बीच मेरे को ये वाला आइलैंड दिख गया। तो मैंने डिसाइड किया कि मैं इस आइलैंड में जाऊंगा एंड काफ़ी दूर था तब भी मैं इस आइलैंड में चला गया। एंड फिर इस आइलैंड में एंट्री लेने के बाद ही सबसे पहले मेरे को ये वाला फल दिखा जो कि काफ़ी मोटा लग रहा था एंड इसका लेवल भी काफ़ी हाई थी। तो मैंने सोचा बेकार में से पंगा नहीं लेते, निकलते यहाँ से। बट then फिर मुझे ये वाला ड्रैगन दिख गया। मैंने सोचा भाई इसको तो कैच करना बनता है। तो फिर क्या था, मैंने इसके साथ फाइट की, बट अनलकीली मैं अपने अल्ट्रा स्पेयर को क्राफ्ट करना ही भूल गया, तुमने भी देखा था। तो इसी खातिर मैंने बहुत सारे पल्स स्पेयर फेंके, बट एक्चुअली में मेरे सारे पल्स स्पेयर यहाँ पे वेस्ट हो गए एंड एक भी पल्स स्पेयर के अंदर ये बंदा कैप्चर हुआ ही नहीं। एंड मेरे पास काफ़ी कम पल्स स्पेयर भी थे। और फिर बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद भी जब ये बंदा नखरा दिखा रहा था तब तुम्हें पता ही है कि मेरा पेशेंस कितना है। मैंने इसे भी अपने देसी स्टाइल में टपली देके इसकी भी बजा डाली। बजे फिर मैं उस एरिया से निकल आया पहाड़ों के ऊपर जंगल को पार करते हुए अपने वेस में। एंड अब मैंने सोचा बहुत ज़्यादा ग्राइंडिंग हो चुकी है, क्यों ना एक्सल एंड ओशार्क से अपना बदला लिया जाए। फायर बैम के सफर के टाइम मुझे एक बहुत पावरफुल स्किल फ्रूट मिल गया था, तो मैंने इसको अपने अल्फा एनुबिस को सिखा दिया। एंड लिटरली इसकी पावर भाई 230 थी। एंड मैंने इसका डिस्क्रिप्शन में नहीं पढ़ा था तो मुझे पता नहीं कि कौन से टाइप की अटैक है, बट जो भी हो। फिर मैं इसके साथ तुरंत ही निकल पड़ा था फायर बैम के बॉस टावर की ओर, जहाँ पर रहते हैं एक्सेल एंड ओशार्क। तो उसके टावर के अंदर एंट्री लेने के बाद ही ये बंदा अपना स्टाइल मारना शुरू कर देता है, पेड़ ज़मीन में पटक के। एंड ये अपने आप को बहुत ज़्यादा शाना समझ रहा था, बट इसे बताने में अपने दो दो एनिबिस को साथ लेके आया हूँ। एक तो मेरा पर्सनल एनिबिस एंड दूसरा अपना बॉस एनिबिस जो कि काफ़ी खतरनाक है। एंड मैं बॉस एनिबिस को एक पावरफुल मूवी सिखा के लाया हूँ। बाय the way then फिर ये अपने और शार्क को निकालता है जो कि काफ़ी ताकतवर लग रहा था। एंड एक्चुअली इतना बहुत ज़्यादा पावरफुल भी है, बट मेरे सामने नहीं भाई। बाय the way then फिर इनका स्टाइल वाइल मारना खत्म होता है एंड ये अपने असली अवतार में आता है, जिनके बाद फायदे से मैं इन्हें कूटना शुरू कर देता हूँ, या ये भी कह सकते हो कि ये मुझे कूटना शुरू करता है। बाय the way जो भी हो, फिर हमारे काफ़ी देर तक बैटल चलती है, मतलब हाँ मैं भागता रहता हूँ एंड फिर इनको डैमेज भी देता हूँ। और उसी बीच ये अपना त्रिशूल अटैक भी कर रहा था, जिससे अपना एनुबिस बहुत मुश्किल से बच नहीं पाता। एंड मैं भी साइड से इसके ऊपर डैमेज देता रहता हूँ। एंड लिटरली मेरा इस गन का डैमेज भाई डेढ़ हज़ार के जितना है, मतलब अगली बार तो हम इसको डैमेज ही नहीं कर पा रहे थे, मतलब एक दो का लग रहा था। अब देखो यार डायरेक्टली डेढ़ हज़ार का डैमेज। मैं भी कुछ देर के बैटल के बाद जब मेरा एनुबिस थोड़ा लो हो चुका था, तब मैंने अपने बॉस अल्फा एनुबिस को भेजा, जिसको हमने रिसेंटली कैच किया था। एंड मैंने इसको न्यू मूव भी सिखाया था, बट मुझे पता नहीं था कि ये न्यू मूव बहुत ज़्यादा बेकार है, because इसके खातिर ये एनुबिस फट जाता है भाई, मतलब ये एक्सप्लोड था, एक्सप्लोजन की तरह।
मतलब खुद तो फटता ही है, एनिमी को डैमेज देता है। अब मेरे एक एनिमी मर चुका था एंड इसके खातिर मैं काफ़ी ज़्यादा डिसएडवांटेज में आ चुका था। मतलब जब मैं सीना चौड़ा करके आया था कि मैं मार के जाऊंगा इसे, एंड अब भाई ये मेरी अल लगा रहा था, मतलब भाग भाग के मार रहा था भाई बेचारा मेरे को। बट मैं भी भाई इसे हार मानने वाला नहीं था, मैं भी इसे काफ़ी देर तक बैटल करता रहा। एंड जैसे तैसे हमने इसको बहुत ज़्यादा लो कर दिया था इसके अटैक को खाते खाते, बट जो भी हो हमने इसको जैसे तैसे लो तो कर ही दिया था, मतलब हम इसे हरा तो सकते हैं। एंड फिर क्या था, बहुत देर के डैमेज के बाद फाइन तरीके से ये मेरे पीछे बढ़ गया था। बट भाई इसकी एचपी काफ़ी लो है, मतलब एक हज़ार बाकी, मतलब सिर्फ एक गोली का रहेगा बेचारा। एंड उसी बीच मेरा एनिमी से फिनिश आउट कर देता है। एंड फाइनली भाई ये दोनों घटिया बॉस हार चुके हैं। सालो अगली बार जितना मेरे को सताया था ना, इस बार मैंने उतना तुम्हें भी दिया है। देख रहे हो कितना प्रोग्रेस हुई है हमारी। जिन्होंने अगली बार हमें कुत्ते की मौत मारा था, इस बार हमने उन्हें भाई सुअर की मौत मारा है। वैसे इन सब के बाद में अपने वे आके देखा कि अपने नो आई से इंक्यूबेट हो चुकी है। एक से तो भाई यहाँ से क्रिस्टल किंग पाका निकला एंड दूसरे वाले से एक फ्रॉस्ट बर्ड निकली, मतलब हाँ नॉर्मल है ये, बट जो भी हो ये दोनों भाई मुझे बहुत ज़्यादा ही पसंद आए, खासकर अपने क्यूट सा किंग पाका लिटरली फ्रॉस्ट में बहुत अच्छा लगता है। बाय the way इन सब के बाद अब मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना अपने बेस को थोड़ा अपग्रेड किया जाए, लेकिन अपने घर वर को थोड़ा बड़ा किया जाए, राजमहल को एक सम्राट का महल बनाया जाए। वैसे अभी भी कबाड़ खाना है बट थोड़ा बड़ा तो कर सकते हैं। तो फिर क्या था, मैं लग जाता हूँ इसे बनाने। एंड तुम्हें पता है मेरी डिजाइनिंग स्किल एंड घर बनाने की स्किल कितनी है। माइनक्राफ्ट में भी मुझे डर्ट का घर बनाने में सालों लग गए थे, बट जो भी हो जैसे जैसे मैं इस घर को बिल्ड करता हूँ एंड उसके बाद ये कुछ ऐसा दिख रहा था, मतलब थोड़ा तो सही दिख रहा है ना। एंड मैंने सोचा इसको थ्री फ्लोर में बनाएंगे। मुझे पहले जो मैंने सफ़र किया था ना, उस बीच मेरे को एक ह्यूज ड्रैगन एक मिल गया था जिसको मैंने इंक्यूबेट होने रख दिया। एंड उससे एक्चुअली निकला ना एक फायर ब्रीथिंग ड्रैगन, मुझे चाहिए था। एंड बाय the way दूसरे वाले एक से निकला एक पेन किंग, जिनको हैच करने के बाद मैं वापस से लग गया अपने घर को बनाने। एंड पता नहीं मैं क्या बनाना था, मतलब मैं तुम्हें पता है यार दिमाग थोड़ा ख़राब है एंड गेम में भी थोड़ा ग्लिच है, तो मैं बना के फिर तोड़ रहा था, फिर वापस से बना रहा था एंड बहुत कुछ कर रहा था। एंड आफ्टर जैसे जैसे फिर मैंने इसका रूफ भी बना दिया, बहुत जगह को तोड़ के फिर यहाँ पे विंडोज़ भी लगाए, मतलब बहुत कुछ किया भाई। एंड फाइनली इन सब के बाद ये घर कुछ ऐसा दिख रहा है, मतलब ठीक ठाक तो है थोड़ा बहुत। तो अब मैंने सोचा था कि इसके ऊपर और एक फ्लोर बनाऊंगा, बट एक्चुअली इस फ्लोर का मुझे कोई डिज़ाइन समझ नहीं आता कि मैं क्या करूँ। तो फिर क्या था, मैंने इसको तोड़ दिया वापस से, जिसके बाद मैंने इस पर थोड़ी लाइटिंग लगाई एंड इसको ऊपर भी कंप्लीट कर दिया, जिससे ये थोड़ा ऐसा दिख रहा था। एंड उसके बाद मैंने अपने घर पे हर तरफ फर्नीचर प्लेस कर दिया, लाइक ये पियानो, एंड ये मैंने अपने बेड के पास लगा दी थी। एंड अभी तो भाई सेकंड फ्लोर डेकोरेट करना बाकी रह गया था। तो फिर क्या था, मैं इस फ्लोर पर निकल पड़ा इसको डेकोरेट करने। एंड मेरे दिमाग में ज़्यादा कुछ था नहीं, तो मैंने चुपचाप यहाँ से कुछ चीज़ें बैठाई, लाइक यहाँ से कुछ ऐसी चीज़ें जो कि पियानो वियानो ये थी लगभग कुछ, एंड कुछ पता नहीं कुछ स्टैंड थे। जिसके बाद मैंने यहाँ से एक बड़ा सा पियानो एंड साइड में कुछ और चीज़ें रख दी, एंड उसको खाने के लिए एक टेबल भी जिसमें हम बैठ के आराम से खा पा सके। मतलब अब थोड़ा बहुत ठीक लग रहा है घर का अंदर। वैसे अपना बेस बाहर से भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। देखो यार मैंने चार चार एनिमीज की स्टैचू लगाई है यहाँ पर, जो कि बाहर चार गार्ड जैसे है, बट जो भी हो बेस तो भाई अभी देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। मुझे फिर इन सब के बाद मैंने कुछ सीमेंट्स के वॉल को अनलॉक किया एंड then फिर मैं यहाँ पर आ गया बहुत सारे सीमेंट्स को बनाने, because अब मैं हर तरफ वॉल भी बैठाने वाला था। तो फिर क्या था, मैंने यहाँ पे बहुत सारे सीमेंट को बना दिए। एंड उसके बाद फाइट किसी में आ चुका था इन वॉल्स को प्लेस करने। देखो मैं इन सब कामों में बिल्कुल अच्छा नहीं, तुम लोगों को भी पता है, तो मुझे बहुत ज़्यादा ही मेहनत लग रही थी इनमें। बट जैसे जैसे मैंने बहुत से वॉल को यहाँ पर प्लेस किया एंड उसके बाद आधा प्लेस करने के बाद ये कुछ ऐसा लग रहा था, लाइक थोड़ा बहुत तो अच्छा ही लग रहा है। एंड इन सब के बाद मैंने यहाँ पर एक गेट प्लेस की एंड वापस से फिर अपना मजदूरी शुरू कर दिया यहाँ पर। बट जो भी हो, गेट वेट लगाने के बाद ये बेस थोड़ा ऐसा दिख रहा था। एंड अब अगर किसी को हमारे बेस में आना है तो यहाँ से आना पड़ेगा। एंड फिर ये दरवाज़ा खोलेगा एंड फिर देखेगा कि यार यहाँ पर इतना सारे पल्स है, ये महल है, क्या कुछ नहीं है यहाँ पर। एंड फिर अगर कोई अपने घर के अंदर भी घुस गया तब देख के शौक हो जाएगा, भाई यहाँ पर तो यार कारपेट बिछाया पड़ा है, यहाँ पर खाना खाने के लिए फ्रूट रखा है, यहाँ पर इतने सारे सोफा वोफा पड़े एंड ऑल्सो पियानो रखा हुआ है, सोने के लिए मन मन सब बेड है एंड बहुत सब कुछ है भाई यहाँ पर, मतलब सब कुछ है भाई, पियानो वियानो बजा सकता है, मतलब कोई बंदा देखेगा तो बेस को बोलेगा बहुत ज़्यादा मस्त चीज़ है भाई। तो इनसे के बाद मैं अपनी बहन को अपनी बेस दिखा रहा था एंड उसी बीच उसने कहा कि कुछ तो कमी है बेस में, मतलब थोड़ा बहुत मतलब अपना जो घर वर में ना उसमें कुछ कमी है। तो उसने कहा कि पर्दा लगा, तो मैंने यहाँ से बाहर से पर्दा लगाया, बट I guess बाहर से देखने में काफ़ी गंदा लग रहा है। तो फिर उसने कहा कि अंदर से पर्दा लगा, तो फिर मैंने घर के अंदर से सारे पर्दे लगा दिए। एंड इन सबको फिक्स करने के बाद एक्चुअली मेरा घर के अंदर से लुकिंग काफ़ी अच्छा लग रहा था। एंड फिर उसके कहे मुताबिक मैंने अपने पूरे घर के हर तरफ फर्नीचर्स और लगाए, मतलब जो भी बन सकते थे मेरे से मैंने सब लगाया उसके कहने के मुताबिक। एंड सब कुछ लगाने के बाद फाइनली किसी मेरा वेस और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। लाइक ये पर्दे ने भाई अलग ही चार चांद लगा दी। एंड पता नहीं है लाइट के सिस्टम क्या है भाई, बार बार बंद हो रहा है ऑन हो रहा है, दिक्कत अलग है भाई palworld में। बट जो भी आप वेस ऑसम लग रहा है। बट अभी भी वेस्ट का और काम बाकी है, मतलब तुम देख सकते हो ये सारे चीज़ को कंप्लीट करना। बट then फिर मैंने सबको कंप्लीट किया एंड अब फाइनली से कंप्लीट हो चुका है, मतलब हाँ हंड्रेड परसेंट। बट अभी भी देखो यार इस इस पल को देखो, ये ऊपर चढ़ी हुई है, नीचे देख रहे हो उस पल को, मतलब इनको दिक्कत क्या है हर वक्त यार, इनको सोने की कटोरी देने से ये भीख ही मांगेंगे। अरे समझ जाओ यार, ऊपर नहीं खड़ा रहना वॉल के, नीचे जाने का बाबू। अबे तब भी नहीं उतरी, अरे तेरे को लेके खुद उतरना पड़ेगा क्या? चल ठीक है, अब अब नीचे जा जल्दी से। एंड वेट ए सेकेंड, अपने टमाटो प्लांटेशन को देखो यार, भाई क्या मस्त लग रहा है। लिटरली टमाटो मेरा फेवरेट सब्जी है। तुम लोग का भी अगर फेवरेट सब्जी है टमाटो तो कमेंट करो नीचे। मैंने इन सब के बाद मुझे याद आ गया था कि मुझे अल्ट्रा स्पेयर को क्राफ्ट करना है, इसके लिए मुझे असेंबली लाइन टू को बिल्ड करना है। तो मैंने यहाँ से हर एक बेकार सामान को हटा दिया एंड जगह खाली करने के बाद भी जब मैं असेंबली लाइन टू को प्लेस करने जा रहा था ना भाई, मुझे पता चलता है कि ये चीज़ इतना ज़्यादा बड़ी है कि प्लेस ही नहीं हो रही है भाई, कुछ ज़्यादा ही बड़ा है ये चीज़। तो फिर मैंने कुछ और सामानों को यहाँ से हटाया एंड फाइनली से फिर मैंने इसको यहाँ से प्लेस कर दिया। And thanks for my all enemies जिनके पास स्क्रिप्ट बहुत आई है एंड सब ने मजदूरी करके जैसे तैसे इस चीज़ को बहुत ही ज़्यादा जल्दी बना लिया। जिसके बाद देखो यार ये चीज़ कितनी औसम लग रही है। जो भी हो, अब मैं इसमें फाइव अल्ट्रा स्पेयर को क्राफ्ट कर सकता हूँ। बट फिर मैंने देखा कि यहाँ पर अल्ट्रा स्पेयर को क्राफ्ट करने के लिए अपने पास तो यार रिफाइंड आयरन इंगट ही नहीं है। तो आयरन के लिए तो हम एक ही जगह डिपेंड हो सकते हैं अपने प्यारे से आयरन फार्म में। तो फिर मैं बाहर निकल गया एंड यहाँ पर सब लोग अच्छी तरीके से काम कर रहे थे। मेरे को देखिए सब लोग पहले फ्रीज हो गए, बट then फिर इनका काम वापस शुरू हो गया। एंड सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक फर्नेस बिछाई ताकि मुझे बार बार जाना ना पड़े। एंड मैं इस फर्नेस पर सारे आयरन इंगट को मेल्ट होने रखूंगा एंड then फिर जब मैं कैंसिल करूंगा ना सारे आयरन इंगट को, तब तुरंत ये सारे मेरे इन्वेंट्री में आ जाएंगे। एंड फाइनली तरीके से मैं यहाँ से जाके अपने मेन बेस में फिर टेलीपोर्ट हो सकता हूँ, जिसके खातिर मैं बिना किसी दिक्कत के सारे आयरन इंगट को एक वे से दूसरे बेस में टेलीपोर्ट कर सकता हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी टेक्निक है। मुझे मुझे यहाँ से बहुत सारे आयरन और मिल गए थे, बट इतना काफ़ी नहीं होगा, that's why मैं वापस से माइनिंग बेस में निकल पड़ा। एंड रिफाइंड आयरन इंगट को बनाने के लिए अपने को कोल की भी जरूरत पड़ती है, तो मैंने बहुत सारी कोल भी माइन की एंड उसी के साथ मैंने बहुत सारी आयरन भी माइन की, जिन सबको माइन करने के बाद फाइव डिग्री से मेरे पास बहुत सारे आयरन एंड कोल हो चुके थे।
मतलब तुम देख ही सकते हो कुछ 500 कोल एंड कुछ 200 आयरन, जिन सबको लेके फाइनली से मैं अपने मेन बेस में आ गया। एंड यहाँ पर आकर मैंने 263 आयरन नगर को बनाने रख दिया। एंड लुक एट दिस, वापस से ये बंदा मजदूरी में लग चुका है। मैंने भी कुछ आयरन मेल्ट होने के बाद ही मैं लेके आ गया उन सबको अल्ट्रा स्फीयर को क्राफ्ट करने एक्साइटमेंट के मारे। एंड मैंने यहाँ पर 15 अल्ट्रा स्फीयर को क्राफ्ट किया। मतलब हाँ देखो 15 में काफ़ी होता है फिलहाल के लिए, एंड या फर्स्ट टाइम है तो तुम्हें पता ही है। बाय the way मेरे सारे पल्स की मदद से मैंने इन सबको बहुत ईजी तरीके से क्राफ्ट कर लिया। एंड एक अकेला बंदा क्या ही मजदूरी करेगा, तो मैंने इन दोनों को एक साथ लगा दिया मेल्ट करने। एंड देखो एक बंदा तो यहाँ से कर रहा है बहुत मस्त तरीके से, एंड इसकी स्पीड देख रहा है, एंड दूसरे वाले की स्पीड देखो, मतलब अपना फायर ड्रैगन कितना फास्टली कर रहा है, ये बंदा कितना स्लोली कर रहा है भाई मेल्ट। मैं जो भी हो, फिर मैंने और फिफ्टीन अल्ट्रा स्फीयर को बनाया एंड फिर और ग्यारह को बनाया, मतलब मैं बारी बारी बना रहा हूँ भाई। एंड सबके बनने के बाद मैं सारे पोकेमोन में खुश था एंड मैं भी खुद बहुत खुश हूँ। एंड जो भी अब मेरे पास 46 अल्ट्रा स्फीयर हो चुके हैं। तो अब जब मैं एक पावरफुल पल स्फीयर को क्राफ्ट कर चुका हूँ, तब मैंने डिसाइड किया कि अब मैं बहुत पावरफुल पल को कैच करने वाला हूँ, जिसका नाम है ब्लेज मट। एंड ये लिटरली लेवल 49 के, मतलब एक गेम के मोस्ट पावरफुल बॉसेस में से एक है, जो कि लिटरली हमारी एल लगा सकता है। तो रात में तो इसे लड़ना ज़्यादा अच्छा नहीं होगा, तो मैं डायरेक्टली जाके अपने बेस में आराम से सो गया। एंड नेक्स्ट सुबह उठते मुझे ख्याल है कि ब्लेज मट फायर बायोम में रहता है एंड इसके लिए मुझे फायर रिफाइंड आर्मर की जरूरत है। तो फिर मैं आ गया यहाँ पर एंड देखने लगा कि फायर प्रूफ रिफाइंड आर्मर को बनाने के लिए अपन लोग को चाहिए होगा टेक्नोलॉजी पॉइंट, because इसको अनलॉक करने का टेक्नोलॉजी पॉइंट ही नहीं है। तो फिर क्या था, मैं टेक्नोलॉजी पॉइंट ढूँढने निकल गया, बट उसी बीच मेरे को कुछ माओ मिले जो कि आइस टाइप के थे। लाइक देख सकते हो कितने कूल लग रहे हैं। तो मैं डिसाइड किया कि मैं इनमें से एक को तो कैच कर ही लूँगा। भाई जी मेरे को देख के पता नहीं ये लोग क्यों भागना शुरू कर दिए, बट फिर क्या था, मैंने इनमें से कुछ से फाइट लिया, लेकिन इनमें से एक को मैंने पल्स स्फीयर फेंका कैच करने के लिए, एंड इनमें से दूसरे वालों को तो मैंने बहुत गंदा मारा। एंड जब तक मैं इन लोग को मारा ना, तब तक लिटरली ये वाला पल कैच हो चुका था, मतलब ये वाला म्यू कैच हो गया था। एंड इसी बीच में लेवल अप भी हो गया था, जिसके खातिर फाइव टिके से मुझे कुछ टेक्नोलॉजी पॉइंट मिल गए, जिसके साथ फाइव टिके से मैंने heat resistance refine metal armour को अनलॉक कर लिया था। फिर घर जाने के टाइम मुझे एक मेमोरेश मिल गया था, तो मैंने इसको मारा एंड मुझे लिटरली इससे उसका मीट भी मिला। एंड फिर घर जाने के बाद मैंने इसके मीट को कुक भी कर दिया। एंड इतने पावरफुल मीट को खिलाने के लिए मेरे पास एक ही दोस्त है मेरा, जो कि है मेरा बफी। अगर तुमने पार्ट वन देखा होगा इस वीडियो का तो तुम्हें पता है कि यार ये मेरा कितना अच्छा दोस्त है एंड हम दोनों की बॉन्डिंग कितनी अच्छी है। भाई जब आर्मर को बनाने के लिए अपन को बहुत से आयरन भी चाहिए, तो देखो यार मेरे सारे एनुबिस कैसे मजदूरी कर रहे हैं, लाइक देखने में तो अच्छा ही लग रहा। तब मेरे पास सारे मटेरियल्स हो चुके थे, तो मैंने यहाँ पर आके heat resistance refine metal armour को क्राफ्ट होने रख दिया एंड मेरे सारे एनुबिस ने मिलकर इस आर्मर को जैसे तैसे बहुत ईजी तरीके से क्राफ्ट कर दिया, जो कि बहुत ज़्यादा कूल है। भाई जब अब मैं इस आर्मर को पहनने वाला हूँ एंड तुम लोग बताना डिफरेंस कितना है। तो वन टू थ्री चेंज। ओके तुम देख सकते हो ये आर्मर कैसा लग रहा। I guess red colour में ये आर्मर थोड़ा अच्छा लग रहा है, डिफाइन भाई मेटल आर्मर है। मेरे फिर मैं ब्लेज मर्ड से लड़ने जा ही रहा थी कि मेरे को एक ग्लिच मिल गया कि यार दरवाज़ा खुला हुआ है लेकिन तभी मैं आर पार नहीं जा सकता, मतलब भाई और एक न्यू ग्लिच फाउंड हो चुका है। एंड इसी की इसकी वजह से अपना पैन किंग भाई यहाँ से बाहर अटक गया था। देख रहे हो कितना बुरा लग रहा है बेचारे के लिए। भाई जब मैं अपने ब्लेज मर्ड को ढूंढने निकल गया था फायर बैम के अंदर एंड पता नहीं है मेरे को मैप पे तो दिख रहा था बट इसका मेन लोकेशन जो मैप के पास जाने के बाद भी मेरे को नहीं मिल रहा था। लिटरली भाई मैं इसको बहुत देर तक यहाँ पर ढूंढता रहा एंड ढूंढते ढूंढते वो बंदा मेरे को मिला नहीं, लाइक बहुत टाइम लगा बट then फिर बहुत देर तक ढूंढने के बाद फाइनली किसी मुझे पता चला कि इसका गुफा तो इस तरफ है।
लाइक देख ही सकते हो तुम, यही पर है। मुझे इसका गुफा तो मिल चुका था, तो मैं अब इससे बैटल करने निकल पड़ा। बट जब मैं थोड़ा अंदर गया ना भाई, यहाँ पर हो चुका था अंधेरा, बिल्कुल भाई डार्क। एंड मैं अपने फायर टाइप पल अपने साथ नहीं लाया, मतलब फायर टाइप जो अपने पास रेगनो हो के वो उजाला नहीं करता, तो अब मैं डार्क में आगे भी नहीं जा सकता था। तो मुझे अपने बेस वापस आना पड़ा। एंड यहाँ पर आके सबसे पहले मैंने एक मशाल बना ली ताकि मैं वहाँ पर थोड़ा उजाला कर सकूँ। एंड मशाल क्राफ्ट करने के बाद मैं वापस चला गया उसी जगह पर। बट इस बार मुझे एक इंटरेस्टिंग बात पता चली कि अगर ये वाला जो रोड है जो स्टार्टिंग से मेरे को दिख रहा था, अगर मैं इस रोड को फॉलो करे जाता सीधा तो मुझे ब्लेज मर का गुफा ईजिली मिल जाता। मतलब भाई बेकार में मैं आधा घंटा इधर से उधर भटकता रहा। और पता नहीं यार इस बार जब मैं इस गुफा के अंदर गया ना, कुछ काला काला हुआ ही नहीं भाई, अंधेरा हुआ ही नहीं। भाई मैं मशाल लेके आया हूँ तब भी अंधेरा नहीं हुआ अभी, मशाल वेस्ट चला गया भाई। तो जो भी हो, फिर मुझे ये ब्लेज में दिख गया था। एंड फिर इसका सर्वे करने के लिए मैं इसके थोड़ा नज़दीक देखने को निकल गया, मतलब कैमरा एंगल थोड़ा नज़दीक लेके गया। And look at this bro, क्या कूल लग रहा भाई ये बंदा, मुझे भाई बहुत मस्त लग रहा है, लेकिन असुर की तरह एक लग रहा है, नरक से निकला हुआ। मैं क्या बताऊँ यार, बहुत ज़्यादा मस्त लग रहा। तब फाइनली किसी मैंने इसके साथ बैटल शुरू कर दी। एंड लिटरली ये बंदा काफ़ी कूल था, बट मैंने अपने सबसे पावरफुल पल को भेज दिया। मतलब अपने बॉस एनिमल्स के बाद यही अपना सेकेंड पल है जो कि मोस्ट पावरफुल पल है। एंड फिर क्या था, मैंने इसके साथ बैटल शुरू की एंड मेरे पल काफ़ी इसे डैमेज दे रहा था। एंड ऑल्सो ये बंदा पता नहीं मेरे पीछे क्यों पड़ रहा है भाई, इसके हॉर्न्स कितने खतरनाक है भाई। जो भी हो मैं इसका अटैक डॉच करते गए इससे बहुत गंदा डैमेज दे रहा था। कुछ देर तक हमारी फाइट ऐसी चलती है, बट then फिर ये मेरे ऊपर एक बहुत ही खतरनाक अटैक को रिलीज करता है जिसको मैं डॉच नहीं कर पाता। एंड लिटरली मैं शील्ड टूट चुकी थी। एंड अभी मेरे को वन शॉट ही नॉक डाउन कर सकता है because इसके लेवल बहुत ज़्यादा ही हाई है। बट फिर क्या था, मैं इसके ऊपर डैमेज करता रहता हूँ, इसका अटैक डॉच करता हूँ एंड ऑल्सो इसके सर पे अपने गन से हेड शॉट देता रहता हूँ, जो कि एक्चुअली मुझे बहुत ज़्यादा पावरफुल बना रहा था। एंड लिटरली भाई बस डैमेज 54 का रहा था जो कि काफ़ी लो है। बट then हम दोनों की बैटल और बहुत लंबे देर तक चलती है, जहाँ पर मैं इसे काफ़ी ज़्यादा लो करने में सक्सेसफुल तो हो जाता हूँ। बट then काफ़ी लो करने के बाद अब फाइन टाइम था इसे कैच करने का। एंड मेरे पास थोड़े बहुत पल्स पेयर है लाइक 47, एंड शायद से इसमें कैच हो जाए। कभी कभी भाई 100 पल्स पेयर पे लग जाता है किसी पल को कैच करने में। एंड ये तो भाई मेन बॉस वाला पल है, तो मैंने इसको बहुत ज़्यादा लो किया फोर्टी फोर एच पी में। एंड then फिर मैं अपने पल्स पेयर फेंकना शुरू कर दिया। एंड मेरे पास है ultra pulse spear, but literally ultra pulse spear भी इसके ऊपर कोई काम का नहीं हो रहा था। एंड जब मैं पल्स पेयर फेंकता गया ना भाई, मतलब मुझे लग रहा था कैच हो जाएगा, बट जैसे जैसे हुआ ही नहीं, मतलब बहुत दिक्कत कर रहा था। एंड ये बहुत पावरफुल पल है, आप लोगों को पता है। बट कुछ देर के बाद लिटरली जब ये कैच हो ही नहीं रहा था, मैं भाई अपने दांत करके बैठ गया कि भाई मैं तेरे को कैच करके रहूँगा। एंड फिर बहुत ज़्यादा पल्स पे फेंका, मैंने इतने टाइम तक फेंकता रहा ना भाई कि मेरा लिटरली गेम ग्लिच हो गया यार। लिटरली मैंने इसे पूरा फिर लो किया, लाइक 16 से 6 इंच पर आया। एंड आफ्टर that मेरा यहाँ से पल्स पेयर ग्लिच हो चुका था। लाइक देखो पल्स पेयर दो कलर मार रहा है, जब मैं अल्ट्रा स्पेयर पे फेंक रहा हूँ भाई दो कलर का शाइन मार रहा है, मतलब गेम फिर से मैंने ग्लिच करवा दी भाई इसको कैच करने के चक्कर में। बट जो भी हो, फिर मैंने बहुत सारे और पल्स पेयर को फेंके एंड then बहुत से पल्स पे फेंकने के बाद लकीली एक में जैसे तैसे कैप्चर हो गया। लिटरली बस पंद्रह पल्स पे लगे यार इसको कैच करने में। मुझे नहीं लगा था कि इतना इजीली हो जाएगा, बट फाइनली मुझे ये बॉस मिल गया। भाई इसके लिए तो एक मोड बनता ही है, ठीक है। तो हम लोग कौन सा इमोट मारेंगे, हम लोग मारेंगे हैंड ओवर, ठीक है। तो मैंने तुम लोगों के सामने हाथ फैला दिया है, जल्दी से मुझे सब्सक्राइब दे दो इस हाथ में, ठीक है। ओह तुमने सब्सक्राइब भी कर दिया, thank you. तो अब मैंने इस पल को कैच कर लिया था, तो मैं उला उला गा के यहाँ से बाहर निकल गया। एंड फिर मैं अपने बेस में आके अपने इस क्यूट से न्यू पल को देखने लगा। मतलब क्यूट तो नहीं है बट खतरनाक बहुत है भाई। अपने हाथों से किसी को एक मुक्का मारेगा ना भाई, जला के राख कर देगा भाई। ये कुछ शादी असुरा जैसा है, मतलब बिल्कुल असुर जैसा लग रहा है, नरक से आया हुआ। बट मेरे सामने भाई ये अपना पिल्ले जैसा हरकत कर रहा है भाई, एकदम पिल्ला है। आखिरकार मालिक जो ठहरे हम इसके। <laughs> भाई जी मैं इसकी शैडल भी अनलॉक कर सकता हूँ, बट उसके लिए टेक्नोलॉजी पॉइंट एंड बाकी मटेरियल्स नहीं है, तो हम उसको बाद में करेंगे। एंड लिटरली इतना दिन हो चुका है एंड मैं अपने थर्ड बेस में विजिट करने आया ही नहीं हूँ। मतलब इस वाले बेस में ना पता नहीं कुछ तो हो गया है एंड ये लोग गैदरिंग कर ही नहीं रहे, लाइक काउ मिल्क नहीं दे रही एंड हनी बीस हनी नहीं कलेक्ट कर रही। जो भी है बाद में हम इसे देखेंगे। फिलहाल मेरा प्लान है इस पल की ब्रीडिंग करवाने का। मतलब ये काफ़ी खतरनाक दिख तो रहा है, तो इसकी ब्रीडिंग करवाने के बाद एक खतरनाक पल अगर निकल गया ना तो मजा ही आ जाएगा। तो ये फीमेल है तो मैं इसको रख देता हूँ एंड फिर हमें एक मेल भी ढूंढना पड़ेगा। एंड मैं सोचता हूँ कौन सा मेल पल दूँ यार इसके साथ। एंड फिर काफ़ी देर तक सोचने के बाद मुझे यहाँ से औषध दिखा, तो फिर क्या था मैंने इसे ला के डाल दिया, बट ये फीमेल था, सो यप नहीं हो पाया। बट जो भी अपने पास चार चार और शार्क हैं, तो मैंने दूसरे ओशार्क को बाहर निकाला जो कि मेल था एंड फिर उसे जाके ब्रीडिंग फार्म में रख दिया। एंड अब ये देखना है कि ये दोनों मिलके कौन सा लेजेंडरी पल को बॉर्न करते हैं। मतलब मैं देखने को काफ़ी एक्साइटेड हूँ, ये दोनों बहुत खतरनाक पल्स हैं एंड इनका बेबी तो भाई और भी खतरनाक होने वाला है। मुझे जब तक ये ब्रीडिंग हो रहा है मैंने डिसाइड किया कि मैं जाके और एक टावर बॉस को कैप्चर करूंगा ग्लिच की मदद से। मतलब हमने जो टावर बॉस हराया था ना एक्सल ओशार्क को, उनको कैच करूंगा मैं। तो फिर क्या था, मैंने अपने प्यारे गाँव वालों को सर पर मारा एंड फिर मैं तुरंत ही निकल पड़ा उस बॉस के टावर के अंदर। एंड फिर क्या था, मैं बस वेट करने लगा कि कब ये लोग इसे गोली मारते हैं, बट लिटरली इन लोगों ने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा गोली बरसाई, बट इसके ऊपर कोई इफेक्ट ही नहीं हो रहा था। एंड then फिर मुझे पता चला जब मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, आज ही इस गेम का एक अपडेट आया है एंड शायद से इस ग्लिच को फिक्स कर दिया गया है, so that's why it's not working. But अगर तुम लोग चाहते हो कि मैं टावर बॉस को कैच करूँ तो तुम लोग कमेंट कर सकते हो, मैं कोई दूसरा वे से इन्हें कैच जरूर करूँगा। मुझे मैं इसे कैच तो नहीं कर पाया, बट मेरे दिमाग से शैतानी आइडिया जाएंगे कहाँ, मतलब मेरे दिमाग में और एक शैतानी आइडिया आ गया। तुम्हें याद है ये बंदा, एक्चुअली इसने हमें शुरुआत में बहुत गंदा कूटा था मेरे और मेरे बड़े ड्रैगन को, एंड अब मुझे इससे बदला लेना है। तो फिलहाल इससे बदला लेने के लिए मैंने एक मास्टरमाइंड प्लान बनाया, भाई बंदे को बांध के पीटेंगे, ठीक है, बहुत गंदा पीटेंगे। तो देखो मैं इसके चारों ओर ना ये वाला ट्रैप लगा रहा हूँ जिससे कि ये इसमें आ जाए, ठीक है। इसके आगे लगा दिया, मतलब पीछे लगा दिए एक, एंड इसके साइड में भी एक लगा दूंगा ताकि भाई ये बंदा मतलब छूट ना पाए। एंड इसके आगे भी एक लगा देते ताकि भाई ये बंदा पूरे तरीके से कवर हो जाए। Okay that's it that's it. तो फाइन टाइम आ चुका है इस बंदे की एल लगाने की। ओके अब मुझे इसे बस एक बार हिट करना नहीं है, मेरे ट्रैप में आ जाएगा। Let's go boom. Okay इसने गन निकाल ली, <laughs> अरे भाई फंस गया, उल्टा हो गया, नाइस। एंड इसने एक पल भी छोड़ दिया, एक सेकेंड, भाई ये पल, ओ मैं भूल गया था इसके पास एक पल भी है, चलो इसे भी ट्रैप करके पीटेंगे। भाई ये ले ले, आ जा, आ जा, अबे ओके नहीं आया क्या? अबे कहाँ कहाँ चला गया ये? एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, ओ ओनली शिट, फिर पीछे कैसे आ गया? अबे क्या, क्या कर रहा भाई? इसकी चलने की स्पीड भी काफ़ी खतरनाक है वैसे भी। ओ भाई इसने अटैक कर दी, लॉल शील्ड तोड़ दिया। भाई ये मैंने इसके पल को ट्रैप करने की बहुत कोशिश की, बट ये बंदा कुछ ज़्यादा ही शैतान है। ये भाई ट्रैप को हर बार धोखा देता है। इसके चलने की स्टाइल देखो भाई कितनी ज़्यादा खतरनाक है। तो कुछ देर तक इसे भाई ट्रैप में फंसाने का सोचने के बाद मैंने देखा कि ये ट्रैप को वापस स्किप करता है, तो फिर मुझे गुस्सा आ गया, इसने मुझे ब्लाइंड इफेक्ट भी दे दिया था। तब मैंने सोचा भाई अब तेरे को दिखाते हैं बाप कौन है। तो फिर क्या था, मैंने इसको भाई गंदा शॉट मारी एंड मैंने एनिमेशन स्लाइड करके आके इसके मुंह पे थपली बजा दी। मतलब क्या बेचारा। बाय the way then अब मैं इसके पास आ चुका है, अब इसको सजा देने का टाइम आ चुका है। साले इतना मारा था तूने हमको, अब मैं तेरे को नहीं छोड़ने वाला। तो अब मैंने इसको फंसा लिया, अब इसको दूंगा भाई ये ले side shot. By the way मैंने इस बंदे को बहुत देर तक बहुत गंदा मारा एंड इसको बहुत ज़्यादा मुझे लो करना था ताकि मुझे इसे कैच भी करना था, बट इसे मारते मारते फिर अचानक से एक ऐसा पोजीशन आ गया, देखो इस तरीके से। अब मैं भाई इसके गलत जगह पे मारने वाला हूँ, ले सारा बदला एक ही शॉट से, बूम हो गया। भाई क्या घूमा भाई ये। भाई देखिए जो भी हो, आफ्टर एट फाइव से मैंने इसे मार के बहुत ज़्यादा लो कर दिया था एंड then अब फाइव टाइम आ चुका है इसे कैच करने का। तो फिर क्या था, मैंने इसके ऊपर अपना पल्स स्पीयर फेंका, मतलब हाँ यहाँ से मेरे पास मेगा स्पीयर थे तो मैंने इसको फेंका एंड then ये कैच ही नहीं हुआ। मतलब बंदा नखरेबाज तो है, बट then मैंने इसके ऊपर कुछ और पल्स स्पीयर फेंके बट ये कैच ही नहीं हुआ। और फिर जब मैं इसके पास जा रहा था ना, इसने मुझे भाई घुमा के कैसा मारा कि भाई मेरे को मज़ा आ गया यार, यार ये कैसा मार रहा है यार, मुझे तो मज़ा आ गया ये देख के। बट फिर मैंने इसे और कैच करने की ट्राई की एंड जब हुआ नहीं ना तो मैं डिसाइड किया भाई अब तो तू गया। तो फिर क्या था, मैं पल फिर फेंकते फेंकते उसके पास आ गया एंड दोबारा उससे मस्त तरीके से एक उड़न खटोला मिला। <laughs> जो भी है, अब आफ्टर that मैंने बहुत सारे और पल फिर फेंके एंड लकीली उनमें से एक में ये कैच हो गया। मतलब हमें एक ह्यूमन तो मिल चुका है, जो भी है अच्छा है। बट ये मैं तुम्हें बताना भूल गया, मैंने इस ह्यूमन को भी पहले कैच कर लिया था जो कि तुम देख ही सकते हो। एंड अब मैं सोच रहा हूँ कि इस ह्यूमन की फाइट पल से कराई जाए। ओके ह्यूमन मैं तुम्हें चुनता हूँ, जाओ उनसे बैटल करो। ओ भाई ये बंदा फाइट पर जा भी चुका है, एक सेकंड, अरे क्या मारा भाई इसने। ठीक है ठीक है, बट इसके डैमेज काफ़ी कम है यार, मतलब डैमेज दे नहीं पा रहा। इसके लेवल इतना ही है बट डैमेज बहुत कम है भाई बंदे की। जो भी है बेकार लग रहा है मुझे ये बंदा। मैं जो भी है मैंने इसे कैच कर लिया है एंड अब मैं इसे बैटल कर पाने वाला हूँ। सो लेट्स गो ह्यूमन, मार उसे अपने मशीन गन से। एक सेकंड, ये अपनी मशीन गन नहीं लाया क्या? अबे ये हाथ से मारा फिर भी अटैक मिस। अबे टच कर दे उस पर। मैं जो ह्यूमन से तो कुछ नहीं हो पाया बट इन्होंने दो अंडे दे दिए एंड ये है ह्यूज फायर एग, देख सकते हो बहुत मस्त है। अब मैं देखने को बेकरार हूँ कि इसमें से कौन सा पल निकलता है। तो अब इन दोनों एक को इंक्यूबेट होने रख देते हैं। जैसे मेरे पास दो ही है तो मैं सोच रहा हूँ कौन से दो पावरफुल पल से निकलने वाला है। बाय the way ये दोनों ऐश होने में एक घंटे का टाइम लगा रहे थे, बट फिर दिखा रहा था कि इनको थोड़ा ठंडी भी लग रही है, तो ठंडी ना लगे इसलिए मैंने इनके पास में बहुत सारे कैंप फायर लगा दिए एंड then फिर ये अब थर्टी मिनट में ही इंक्यूबेट हो जाएंगे, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो जब तक ये लोग इंक्यूबेट हो रहे हैं तब तक मैं एफ के करने वाला हूँ। सो मिलते हैं आधे घंटे के बाद। यो गाइस आधे घंटे हो चुके हैं, अब देखते हैं इनमें से कौन से पल निकलते हैं। सो सबसे पहले एक को तो भाई हैच करते हैं। अबे यार खाना बंदा, अबे इन दोनों को पहले हटाओ यार, घटिया चीज़, निकलो तुम दोनों। ओके अब देखते हैं कौन सा पल निकलता है। लेट्स गो बॉयज। ओके सुजाकू, दैट्स ग्रेट, दोनों में से सुजाकू निकला है। बट एक्चुअली सुजाकू काफ़ी मस्त पल है यार, देख सकते हो तुम कितना ज़्यादा खतरनाक लग रहा। लाइक भाई साहब ये अलग ही लेवल का बीस्ट है ब्रो, मुझे तो बहुत पसंद आया ये सुजाकू नाम का बंदा। देखो भाई मेरा वेस्ट देखो, मेरा सब कुछ देखो कितना खतरनाक सा लग रहा। एंड अभी मेरे पास सुजाकू भी है, तो अब मेरे पास बहुत से पावरफुल पल्स हो चुके हैं। तो मैंने अब डिसाइड किया कि मैं और एक पावरफुल टावर बॉस से लड़ने जाऊंगा एंड उसको कूट के उसकी हड्डी पसली एक कर डालूंगा। तो सुजाकू भी मेरे साथ है, बाकी पावरफुल पल्स है, तो मुझे डरने की जरूरत नहीं। तो gun reloaded, let's go boys. तो मैं जाने वाला हूँ सैंड बाम में, मतलब हाँ अपने रेगिस्तान वाले इलाके में, जहाँ पर एक बहुत पावरफुल बॉस रहता है। तो फिर क्या था, मैं अपने रैग्नारोक के ऊपर बैठ कर निकल पड़ा रैग्नारोक करने। एंड सामने टावर देख रहे हो, मुझे उसी में जाना है। तो बहुत देर के ट्रैवल के बाद मैं इस टावर के कुछ क्लोज आ गया एंड कुछ देर के बाद मैं इसका पूरा ही क्लोज आ गया। एंड फाइनली अब इस टावर के बॉस को चैलेंज करना है एंड देखना है कि वो बंदा कितना ताकतवर है। मतलब हम तो उसे इजीली कूट देंगे, हमें पता ही है, बस देखना ही है कि उस मुन्ने को और कितना दूध पीने की जरूरत है। तो फिर क्या था, मैंने उसके साथ बात शुरू कर दी इसी जोश में। एंड फिर मेरे को पता चलता है कि ये बंदा तो कुछ ज़्यादा पावरफुल है, because ये अपने साथ साथ आठ सिक्योरिटी गार्ड्स को लेके आया था। एंड शायद से ये बंदा यहाँ कोई प्राइम मिनिस्टर जैसा बंदा है, because इसके पास बहुत से गार्ड्स थे। एंड साथ ही में भाई इसके ड्रेसअप देख के तो लग रहा है भाई ये बहुत अमीर है, बहुत पावरफुल है। एंड पता नहीं यहाँ का किंग विंग हो सकता है ये, बट जो भी हो मैंने तो इसको दूध पीता मुन्ना समझ लिया था। बट फिर ये अपने पल को निकालता है एंड ये था एक बहुत खतरनाक पक्षी। हाँ, इसको देख के फट गई मेरे लिटरली, because ये देखने में इतना खतरनाक लग रहा था। एंड फिर ये वाला एनिमेशन देख के तो भाई मेरे फट के चार चांद हो गए। मैं क्या, क्या बताऊँ तुम्हें, मैं सच सच में दिल बैठ गया भाई। फिर क्या था, जो भी हो मैंने इसके साथ बैटल शुरू कर दी। मैंने सोच लिया था मैं इसको हराऊंगा सपनों में, because ये ऐसे तो बहुत पावरफुल है, हारने नहीं वाला। बट फिर ये मुझ पर एक अटैक करता है एंड दिखा देता है कि मेरी औकात कितनी है। <laughs> चलिए मुन्ना समझ रहा था। एंड देखो भाई ये पहला अटैक किया एंड अभी इसने दूसरा अटैक किया, मतलब इसने अभी टू मूव यूज़ कर लिया। एंड एक पल एक मैच में मैक्सिमम तीन मूव यूज़ कर सकता है, मतलब हमारे पल तो तीन मूव यूज़ कर सकते हैं। तो अब इसने और एक फ्लेम थ्रो करके तीन मूव यूज़ कर लिया, ठीक है, ओपोनेंट के पल ने। एंड फिर देखो तीन मूव मैक्स हो रहा है, लेकिन अब इसने अपना फोर्थ मूव भी कर दिया टोर्नेडो अटैक। एंड ये कम था क्या भाई कि फिर इसने और एक अटैक कर दिया। चलो ये तो नॉर्मल है, चलो चार अटैक तो कर दिया भाई, इसने रूल ही तोड़ दिया भाई, इतना पावरफुल पल है। एंड मैं सोचा था बस इसके बाद चार ही अटैक है, चलो कोई बात नहीं, इतना ही ठीक है, मतलब हम तो हरा ही सकते हैं। बट फिर कुछ देर बाद ये अपनी औकात वापस से दिखाता है एंड फिर और एक मेगा फ्लेम थ्रोअर करता है। ये देख के मैं सच में भाई ह्यूमैनिटी से विश्वास उठ गया भाई, एक पल एक साथ पाँच पाँच मूव कर रहा है भाई, कितना पावरफुल है वो। ये लिटरली मुझे फाड़ रहा है, पता नहीं इसने कौन सा पावरफुल पल बनाया है। एंड ये देखो ये छठा मूव भाई, ते, तेरे पे मूव की क्या गड्डी पड़ी है क्या, हर हर मूव तू ही कर रहा, पता नहीं यार ये कितना पावरफुल पल है। एंड मैं इससे बेकार में भिड़ने आकर ये ये देखो सातवां मूव भाई, इतना पावरफुल इलेक्ट्रिक अटैक, मैं तो मरने वाला इससे। मैंने समझा था कि ये बहुत कमज़ोर होगा, बट इसने मेरी फाड़ दी। एंड अब मुझे समझ आ रहा है कि इस गेम में कितने पावरफुल बॉसेस है। तो कुछ देर फाइट के बाद फाइनली किसी इसके अटैक्स में मर जाता हूँ।
बट अब तुम्हें समझ आ गया होगा कि हम इतने पावरफुल बन चुके हैं, बट कुछ ऐसे बॉस भी है जो कि हमें कीड़े की तरह मसल रहे हैं, तो उन्हें हराने के लिए हमें और भी बहुत ज़्यादा शक्तिशाली बनना पड़ेगा। लेकिन वो सब बनेंगे हम नेक्स्ट एपिसोड में। फिलहाल तो आज की एपिसोड यहीं पर इनफ होती है गाइस। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। और आज के इस वीडियो में हमने बहुत कुछ किया, हमने अपना बेस को डेवलप की, बहुत से पल को कैच किया, बहुत से लेवल अप की एंड कुछ पल पर भी बनाए मस्त मस्त। And special thanks to Suman seven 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 and gaming Sai जिन्होंने मेरे चैनल के मेंबरशिप को ज्वाइन किया। लिटरली मैं तुम लोगों को दिल से शुक्रिया अदा बोलना चाहता हूँ इतना सपोर्ट दिखाने के लिए। एंड जो लोग लिटरली वीडियो को देख रहे हो ना, तुम सब लोगों को भी दिल से शुक्रिया। बाय the way आपसे जो भी मेरे चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन करेंगे उनको हर वीडियो के लास्ट में एक शॉर्ट आउट मिलने वाला है। तो अगर तुम चाहते हो तुम्हें शॉर्ट आउट मिले तो तुम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। बाय the way फिलहाल के लिए इतना ही। Let's bye meet again guys.